हेलो गाइस, आज हमारे बच्चों की फरमाइश थी gulab jamun खाने की, तो घर पे मावा था नहीं तो मैंने सूजी के गुलाब जामुन बनाए हैं। तो आप सभी देख सकते हैं कितने रसीले gulab jamun बनकर तैयार हुए हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और तो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप सभी मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले इलायची ली है और दो कटोरी मैंने यहाँ पर सूजी ली है। दो कटोरी को मेज़रमेंट के हिसाब से बनाऊंगी मैं। तो यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं। और इसके बाद गैस पर कढ़ाई गरम करेंगे, तो उसमें फिर उसके बाद थोड़ा दूध डालेंगे। इसमें मैंने थोड़ा मिल्क पाउडर भी ऐड किया है और एक चम्मच घी भी ऐड किया है इसमें। तो इसको थोड़ा उबलने देंगे। उबलने के बाद इसमें हम सूजी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं इसमें सूजी ऐड कर रही हूँ। सूजी ऐड करने के बाद इसको हम मिक्स करेंगे अच्छे से। मिक्स करने के बाद इसको थोड़ा गैस को भी मीडियम करेंगे। और यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं इसको मैं मैश कर रही हूँ अच्छे से कि इसमें ताकि लम्स वगैरह ना पड़े। तो इसको धीमी आंच पे करना है गरम। तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर। तो गाइस, यहाँ पर हमारा जो डो है वो तैयार हो चुका है। यह अभी थोड़ा गर्म है, तो इसको हम प्लेट में निकाल के थोड़ा मैश करेंगे ताकि इसमें कोई डली वगैरह हो तो वो मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर थोड़ा इसको मैं मैश कर रही हूँ अच्छे से। गर्म है ये थोड़ा हल्का, इसको क्योंकि ठंडा नहीं होने देना है। तो इसके बाद ये बैटर मैश करने के बाद ये तैयार हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पर गोल गोल gulab jamun की शेप में इनको बनाऊंगी। तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर इनमें कहीं भी क्रैक वगैरह नहीं होना चाहिए। अगर इसमें क्रैक वगैरह आएंगे तो फिर ये जब हम इनको तेल में डालेंगे तो ये फट जाएंगे। तो इसलिए हमें थोड़ा इनको अच्छे से बनाना है। तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर खूब अच्छे से इनको बना रही हूँ मैं। तो गाइज़, यहाँ पर मैंने सभी gulab jamun बना लिए हैं, आप सभी देख सकते हैं। और इसके बाद मैं कढ़ाई में तेल गरम करूँगी। ये मैंने कढ़ाई रख दी है गैस के ऊपर। तो उसके बाद जो हमने इलायची ली थी उसको हम थोड़ा बारीक पीस लेंगे, मोटा या दरदरा जैसा भी। तो अभी मैंने पानी रख दिया है चाशनी बनाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने दो, इसमें दो कटोरी पानी डाला है। तो तो गाइस यहाँ पर पैन, पानी रखने के बाद मैंने इसमें चीनी डाली है। ढाई कटोरी के आसपास मैंने इसमें चीनी डाली है और यहाँ पर इसको हम मिक्स करेंगे। तो इसके बाद मैंने इसमें जो इलायची पाउडर किया था वो इसमें डाल दिया है। इससे जो gulab jamun का टेस्ट होता है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो इनको हम चार पाँच मिनट तक पकाएंगे चाशनी को। तब तक हमारे जो gulab jamun है वो भी यहाँ पर पक रहे हैं। तो इनको मैंने मीडियम आंच पर पकाया है, क्योंकि इनको अगर हम ज़्यादा तेज़ आंच पर पकाएंगे तो इनका फटने का ख़तरा होता है। तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर ये gulab jamun मैंने थोड़े थोड़े करके इसमें डाल दिए हैं। तो गाइज़ यहाँ पर हमारे gulab jamun जो हैं पककर तैयार होने वाले हैं। तो थोड़ा इनमें भी झाग बना है और यहाँ पर हमारी दूसरी साइड चाशनी भी बनकर तैयार हो चुकी है। तो इसको कम से कम चार पाँच मिनट हो गए हैं पकते हुए। तो यहाँ पर ये तैयार हो चुकी है और यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं हमारे gulab jamun भी बनकर तैयार हो चुके हैं और ये हमारी चाशनी भी रेडी हो चुकी है। तो गाइज़ यहाँ पर मैं gulab jamun डाल रही हूँ चाशनी में। तो आप सभी देख सकते हैं हमारे जो gulab jamun है बहुत ही अच्छे बने हैं, एक भी फटा नहीं है। तो यहाँ पर मैं एक एक करके सभी gulab jamun डालूँगी। चाशनी अभी हमारी थोड़ी गर्म है, तो आप सभी देख सकते हैं यहाँ पर हमारे gulab jamun जो है तैयार हो चुके हैं। तो इनको हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे, तो पंद्रह बीस मिनट के बाद हम इनको देखेंगे। तो गाइस पंद्रह बीस मिनट के बाद आप सभी देख सकते हैं हमारे gulab jamun जो हैं बहुत ही अच्छे बनकर तैयार हुए हैं। यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं ये देखने में भी बहुत अच्छे लग रहे हैं और ये रस से भर गए हैं और बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं और खाने में भी ये बहुत ही स्वादिष्ट लगे हैं। तो आप सभी भी इसको, इनको ट्राई कर सकते हैं हमारी रेसिपी को। तो गाइज़ आप सभी को हमारी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हमारी ये रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो प्लीज़ आप सभी हमें ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो यहाँ पर हमारा बेटा gulab jamun खा रहा है और ये बोल रहे थे मम्मी बहुत अच्छे बने हैं, टेस्टी बने हैं। तो यहाँ पर हम भी इनको टेस्ट कर रहे हैं। तो आप सभी भी हमारी ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा, जो कि बहुत ही अच्छी बने हैं gulab jamun. तो गाइज़ I hope आप सभी को हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। तो आप सभी से मिलते हैं और एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए आप सभी अपना ध्यान रखिए और हमारे चैनल को, को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। तो मिलते हैं आप सभी से और एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय, धन्यवाद।